Exercise 7.1 का फर्स्ट क्वेश्चन है इन क्वाड्रिलेटरल ए सी बी डी। तो यहाँ पे जो फिगर दिया है उसकी बात की जा रही है। तो इसमें क्या है, ए सी यानी ये जो साइड है ये इक्वल है ए डी के, यानी इस साइड के। A B bisects angle A, तो ये पूरा एंगल जो ए है इस एंगल को दो बराबर भागों में बांटा जा रहा है, इसको बाइसेक्ट किया जा रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये एंगल और ये एंगल इक्वल है, यानी ये और ये इक्वल एंगल है क्योंकि ए बी इस एंगल को बाइसेक्ट कर रहा है। तो फिर हमें पहले बात तो ये शो करना है कि ये दोनों Triangles यानी ट्राइंगल ए बी सी ये वाला और ट्राइंगल ए बी डी ये वाला, ये कॉन्ग्रुएंट Triangles हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ये प्रूव करना है। फिर उसके बाद बी सी और बी डी यानी इस साइड के और इस साइड के बारे में क्या कह सकते हैं, तो वैसे इक्वल होंगे, वो हम बाद में प्रॉपर तरीके से हम फाइंड आउट करेंगे। ऑलराइट, तो ऐसे क्वेश्चन में जब भी हमें कॉन्ग्रुएंसी प्रूव करनी होती है तो पहला स्टेप क्या होता है लिखने का, तो पहला हम लिखते हैं कि in triangle A B C and triangle A B D, in Triangles में, अब इन Triangles में क्या है, इस ट्राइंगल और इस ट्राइंगल में। तो देखो क्वेश्चन को आगे सॉल्व करने से पहले रफली दिमाग में क्वेश्चन को हमें सॉल्व कर लेना चाहिए। यहाँ पे आप ये देख रहे हैं कि ये साइड और ये साइड इक्वल है, ये एंगल और ये एंगल इक्वल है, और ये वाली जो साइड है ये इस ट्राइंगल के लिए और इस ट्राइंगल के लिए दोनों के लिए कॉमन है। तो यहाँ पे side angle side rule apply होगा और ये कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो जाएंगे, बड़ा आसान है। तो हम ये लिखेंगे कि A C is equal to A D, क्यों? क्योंकि ये गिवन है। उसके बाद एंगल सी ए बी ये इक्वल है एंगल डी ए बी के, तो जो मैंने आपको बताया कि ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल है, और ये क्यों इक्वल है, क्योंकि ये भी क्वेश्चन में गिवन है। या हम ये लिख सकते कि since A B bisects angle A, तो एंगल ए को बाइसेक्ट करता है तो ये इक्वल हो गए, और जो ए बी है वो ए बी के इक्वल है क्योंकि ए बी तो दोनों ट्राइंगल में है, और इसको हम कहते हैं कि ये कॉमन है। तो हो गया ना। तो therefore triangle A B C is congruent to triangle A B D.
है ना। और ये क्यों हुआ, तो हम सिंपली कहेंगे कि बाई एस ए एस, या तो लिखो क्राइटेरियन ऑफ कॉन्ग्रुएंसी या फिर सिंपली लिखो बाई एस ए एस रूल। तो इस रूल के हिसाब से, साइड एंगल साइड रूल के हिसाब से ये एक कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो चुके हैं ये दोनों Triangles. बात समझ आ गई? तो ये वाला पार्ट प्रूफ हो चुका है। और अब इसके बारे में क्या, तो देखो बी सी ये वाली साइड है और बी डी ये वाली साइड है, क्या ये इक्वल है? तो ये बिल्कुल इक्वल होंगे क्योंकि ये कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स हैं, क्योंकि ये देखो ये एंगल और ये एंगल इक्वल है ना, तो इक्वल एंगल के सामने की साइड भी इक्वल होंगी, क्योंकि हम इन्हें कहते हैं कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स, और कॉन्ग्रुएंट Triangles में कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स इक्वल होते हैं जिसको हम सीपीसीटी कहते हैं। तो हम ये कहेंगे therefore BC is equal to BD। और ये क्यों, तो इसको हम लिखेंगे कि बाय सीपीसीटी, यानी सीपीसीटी में क्या होता है कि कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स इक्वल होते हैं कॉन्ग्रुएंट Triangles में। इसका फुल फॉर्म ही है corresponding parts of congruent triangles are equal. Okay, तो कॉन्ग्रुएंट Triangles ये दोनों हैं और ये इसके कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स हो गए। पार्ट्स का क्या मतलब है भाई, साइड हो या एंगल हो, ये पार्ट्स हो गए। तो ये और ये कॉरेस्पॉन्डिंग साइड है। और ये कैसे पता चला मुझे, क्योंकि ये इक्वल एंगल के सामने है। तो आप आसान भाषा में ये समझ सकते हैं कि इक्वल एंगल के सामने की साइड भी इक्वल होंगी। अब इतना लंबा चौड़ा लिखने की जगह पे हम शॉर्ट में लिखते हैं। शॉर्ट में क्या, अब ये तरीका है लिखने का, सिंपली लिखो बाय सीपीसीटी, बस। I hope आपको ये सोल्यूशन समझ आ गया होगा।